राजधानी के चौमू कस्बे में लॉकडाउन के दौरान सभी राशन डीलरों को घर घर जाकर राशन सप्लाई करने के आदेश कलेक्टर ने जारी किए हैं, लेकिन कलेक्टर के आदेशों की धज्जियाँ उड़ती नजर आ रही है। राशन की दुकानों पर अक्सर भीड़ देखने को मिलती है, किसी भी तरह से सोशल डिस्टेंसिंग की पालना नहीं हो रही है। ऐसे में संक्रमण फैलने का डर सता रहा है, कहीं राशन डीलर की लापरवाही लोगों पर भारी नहीं पड़ जाए। दरअसल वार्ड नंबर नौ में राशन की दुकान पर सुबह सात बजे लोग राशन लेने पहुँच गए। लंबी कतार लग गई, लेकिन साढ़े नौ बजे तक राशन डीलर अपनी दुकान पर नहीं आया। नाराज लोगों ने नारेबाजी करनी शुरू कर दी। इसकी सूचना नगरपालिका के ईओ शुभम गुप्ता को मिली। इसके बाद नगरपालिका कर्मचारी मौके पर पहुँचे और राशन डीलर को बुलाया गया। वहीं लोगों को सोशल डिस्टेंसिंग के साथ दूर दूर खड़ा किया गया। स्थानीय लोगों की माने तो डीलर ने शनिवार को ही लोगों को राशन नहीं दिया। रविवार सुबह जब राशन लेने पहुँचे तो डीलर ने दुकान नहीं खोली। बता दें कि ऐसा ही नजारा वार्ड नंबर एक में भी देखने को मिला था। तब एसडीएम हिम्मत सिंह ने राशन डीलर के खिलाफ कार्रवाई करने के बजाय नायब तहसीलदार विनोद कुमार पारिक को नोटिस देकर इतिश्री कर ली, जबकि कार्रवाई राशन डीलर के खिलाफ की जानी थी।